है लो फ्रेंट्स एक एक और ने वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज आपके सामने हैं i20 तो आज के वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाला है क्योंकि आज मैं बताने वाला हूँ कि i20 में आपको कौन-कौन से अच्छे फीचर मिल जाते हैं जो आपको दूसरी गाड़ी ओफर नहीं करती खास कर अपने बेस वेरियंट में अगर आप बेस वेरियंट लेते हैं तो कोई भी दूसरी गाड़ी जो भी i20 के कमपटीशन में है वो गाड़ी यां आपको ओफर नही देखेंगे और अगर आप दूसरी गाड़ी जो भी इसके कमपटीशन में जैसे मैंने बताया आपको तो अगर आप उनका बेस बेरियंट देखेंगे तो उनमें कुछ भी नहीं मिलता आपको सिर्फ गाड़ी मिलती है और बहुत सारी चीज़ें जो बेसिक होती है वो भी जैसे मैं इसके थोड़ा सा प्रीमियम फीचर बता देता हूं जैसे गाड़ी की अगर आप की देखेंगे तो कुछ इस टैप से आपको फिलिप की मिलती है जो देखने में थोड़ा सा महाल बनाती है थोड़ा सा अच्छा फील कराती है ऐसा नहीं है फिर पर नार्मल की है इस टाइब से हैं तो अच्छा लगता है उसके बाद आप इसे कार को लॉक कर सकते हैं और फॉल्ड करके रखेंगे तो बूट ऑपन हो जाता है खुलता नहीं है बस रिलीज हो जाता है मतलब वहाँ से थोड़ा से उसको आप ऊपर करके उसको ओपन कर सकते हैं तो यह लेंगे तो इस गाड़ी में आपको fog lamp भी मिलता है और उसके पार dirl मिलता है जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो भी इसके गाड़ियां हैं उनमें ना तो आपको fog lamp मिलेगा और दो डीरल मिलेगा तो यह plus उसके बाद अगर light कथो देखेंगे तो ओके ओके है ना तो बहुत अच्छा है ना तो बहुत बुरा है ठीक ठाक है और पूरा आप फ्रंट का विए देखेंगे ना तो पूरा ही मतलब टॉप एंड की तरह नहीं क्योंकि टॉप एंड मेरेंट में तो पूरा यह लीडी का से एक बार के लिए मैं बताता चलूँगा कि उसमें आपको क्या चीज़ें मिल जाती है और क्या नहीं मिलती है उसके बाद एक प्लस पॉइंट जो है इव गाड़ी का पॉजिटिव फीचर मुझे यह लगा जैसे यहां पर देखेंगे आप यह 15 इंज का टायर मिलता है यह अच्छी बात ही इसके पाद आप देखेंगे तो यहां पे वील कवर है न तो यह नट पर लगा हुआ है यहां पर नецड बोल्ट पयर कफा हुआ है तो यह निकलने का डर नहीं रहता और अगर आप दूसरी पाड़ी जबूती से फील है और देखने में भी अच्छी लग रहे हैं पूरा डार्ग ग्रे कलर में है तो अच्छा लग रहा है और बेस्ट वेरियंट की जो पहचान है यहां पर आपको फैंडर पे इंडिकेटर मिल जाता है उससे कोई दिक्कत नहीं लेकिन अगर यहां पर रहता है उसके पाद आप पीछे वाला टार देखेंगें के तो जैख फर इस में आगे तो डिस्क बिर्क मिलता है और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलता है पीछे देखेंगे तो पीछे कोई कमी नहीं हे है फिर जैसे एकर आप इसका इस सपोर्ट वेरियंट लेते हैं आ तो यह उह जो आफकर पुरा यह लीडी में आ जाता है वो देखने में बहुत अच्छा लगता है मैं शही बताउ ना ट्रू बी ट्रू तू वो देखने में बहुत प्यारा लगता है इसका थोड़ा अच्छा नहीं लगता क्योंकि अंदर हाई-logilerson लगा हुआ है लेकिन जो इस क्योंकि फूरज धल रहे हैं दिन धलने वाला है तो आगे देखें तो कितना शांदार लग रहा है यह पूरी तरह से भगवा रंग दिख रहा है यहां पर तो यह चीज है उसके बाद और क्या है पॉजिटिव में बता देता हूं आपको जफे अंदर चलते हैं आप देख ल जो सबसे अच्छी चीज है इस गाड़ी में आपको चार स्पीकर मिलते हैं एक चारों डोर पे चार स्पीकर और दो ट्विटर यह भी आपको जैफे बलीनों वगेरा है ना उनमें नहीं मिलता है आपको कंपनी फे लगवाना पड़ेगा या आफ्टर मार्केट में लगव और आवाज भी अच्छी है उसके बाद आप देखेंगे तो यहां पर आपको चारों पावर बिंडो के बटन मिल जाते हैं सेंट्र लॉकिंग और बियुम को इलेक्टिकली एड्जेस्ट कर सकते हैं फोल्ड आपको हाथ फे करना पड़ेगा तो यह चीज हैं पूरा ही डा को बटन मिल जाता है लेकिन इसमें नहीं है यह गलत बात है तो आपको जो बुरा ही है वह भी मैं बताता चलूंगा उसके बाद यहां पर देखेंगे तो एक कमी मुझे यह लगी जैसे यहां पर हाइट रजेस्ट करने का अप्शन नहीं है यह होना चाहिए मेरे ही आप से हाइट रजेस्ट करने का तो नहीं दिया है क्योंकि मेरी हाइट तुमी ज्यादा नहीं है 5-6 है तो मुझे थोड़ाफ लगता है कि अगर थोड़ी और उची सीट होती तो थोड़ाफ ज्यादा मजा आता ड्राइब करने में और क्या है एक बार मैं गाड़ी के अंदर कर देखेंगे मामिट का रचेंगा अगर चाहते तो यहीं पर सकते थे लेकिन यहां पर लगता है कि थोड़ाफ अपर सब्सक्राइब करने के लिए यह यह अच्छी बात और उसकी बात देखेंगे तो एक सबसे शांदार फीचर है जैसे पूरा स्टेरिंग वील तो आपने देखी लिया यहां पर आपको सिलबर फार्टन में मिलता है बटरफ्लाई टाइप से स्टेरिंग वील है जो देखने में अच्छा लगता है लेकिन अगर आप थोड़ा सा बलीनों में देखेंगे तो यहां पर डीकट आपको ऑटोमेटिक हेड्लम जाता है जैसे अधेरा होता है तो यह उपन हो जाता है यह बहुत अच्छी चीज है दूसरी गाड़ियां आपको नहीं मिल रही है जो इसके कंपटीशन में अगर मैं बात करूं इसके सिर्फ कंपटीशन की बात कर रहा हूं मैं एल्ट्रोज मैंने इतना नहीं देखा है तो एक बार के लिए आट रोज में चीजें हो फक्ती हैं इधर उसा में देखी हैं तो में जो टारगेट है ना मेरा वह लाइनो के लिए है क्योंकि मुझे कमेंट करके यही बोल रहते कि आपको बली नहीं चाहिए था कि अच्छा क्या है और क्या नहीं है माइलिज तो इस गाली में नहीं है ज्यादा क्योंकि अभी देखेंगे तो 14-15 का माइलेज दे रही है ठीक ठाक है कम नहीं है लेकिन मुझे उम्मीद है कि आगे चल कि यह माइलेज बढ़ेगा उसके बाद मैं एक बार गाली को स्टार्ट कर लेता चाभी कहां रखी मैंने चाभी रख ली जेब में इसका क्लस्टर देखिए आप कितना प्यारा लगता है कितना स्पोर्टी इसका क्लस्टर है जैसे अभी देखेंगे तो 220 किलो मीटर फिर गारी चली है यह बंद कर देता हूं टिक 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 इधर देखेंगे तो पूरा इसकाफोड़ की स्पीड है यहां पर इंजन टमप्रेचर बता देता है यहां पर जितने भी रिमाइंडर है जैसे सीट बेल्ट बैटरी औ प्रफाइट का खुला हुआ है जैसे मैं इसको बंद करता हूं तो यह यहां पे यह देखिए बंद हो गया तो यह भी मुझे अच्छी लगी में जो है न में आपको पूरा डिजिटल क्लस्टर मिल रहा है यह मुझे अच्छा लगा और कुछ भी नहीं में वही चीज है और यहां पे देखेंगे तो आपको सीट बिल्ट के रिमाइंडर भी दिये हुए है तो इसमें पीछे भी मैं पीछे चलके अब सारी बात करूंगा उसकी उसके बाद जो में चीज है यहां पे देखेंगे तो आपको इतना बड़ा मिल रहा पूरा इंपोर्टेंवन्ट क्योंकि अगर आप बलीनों में देखेंगे तो आपको मिलते ही नहीं है वह आपको आफ्टर मार्केट या कंपनी से सेट करवाना पड़ेगा अगर कंपनी फीट चीजे रहती है तो थोड़ा सा मज़ा आता है देखने में अच्छा लगता है फीट एंड फीनिस क्वाल्ट को रख देता हूं यहां पर उसकी बाद आप देखेंगे तो एसी तो आपको सभी गाड़ियों में मिलता है और बलीनों में एक अच्छी चीज यह है कि आपको पूरी तरह से आटोमेटिक एसी मिलता है और उसकी एसी की बात अलग है मैं सही बताऊ ना तो आई-टॉंटी क नहीं लगी मैं सही बताऊ तो क्योंकि इसका थोड़ा सा मुझे कम लगा इसी पीछे भी इसमें एसी है यह अच्छी बात है जैसे बलीनों में आपको पीछे नहीं मिलता फिर पागे मिलता है तो इसमें एक प्लस पॉइंट है कि पीछे भी है कोई दिक्कत नहीं है उसके क्याओ और कुछ मिस्तों नहीं हो रहा जैसे यहांपर देखेंगी तो कि ये तो ही है मैं चीज जैसे यहां पर देखेंगो तो यह बैस बेर्यंट है और बेस बेरियर मिल cooler अर्मश्ठ आ पूरा सॉप बाला है यह बहुत अच्छी बात है क्योंकि बलीनों में अगर आप तो सिर्फ टॉप एन वेरियंट में मिलता है नीचे वाले वेरियंट में मिलता ही नहीं है तो यह पूरी जगा खाली रहती है न तो अच्छा नहीं लगता यह आप भी समझ पाएंगे जैसे गाड़ी अगर आप ड्राइब कर रहे है न तो यहां पर हाथ रख लिए अपना त पर यहां पर देखेंगे एक संग्लास फोल्डर मिल जाता है जो आपको दूफरी गाड़ियों में नहीं मिलता मैं फिर से बात कर रहा हूं जो यह जैसे यहां पर फिक्स दिया हुआ है यह ग्रैब हैंडल उसमें एड्जिस्ट होने वाला है तो थोड़ा फ़ा धीरे फे एड्जिस्ट हो जाता है वह चीज अच्छी लगती है और तो सारी चीजे हैं इसमें आपको दो स्टेंडर्ड एर्वेक्स मिल जाते हैं और बलीनो अगेरा में भी दो ही मिलते हैं और बलीनो और इसकी अगर मैं बिल्ट क्वाल्टी की बात करूं ना तो वह भी सेम ही होगी कोई दिक्कत नहीं एल्ट्रोज तो खैर बात अलागे उसकी बहुत जवर्जफत गाड़ी है वह तो अगर मजबूती में बात करें ना तो फाइव स्ट्यार रेटिंग वाली गाड़ी है वह तो उसके तो कोई मुकाबला ही नहीं है और क्या है आगे का तो मुझे लगता है कि फारी चीजे हो गई है मैं एक बार पीछे चलता हूँ पीछे का डोर ओपन करके दिखाता हूँ तो पीछे आपको यहां पे भी स्पीकर मिल जाता है यह अच्छी बात है और कुछ भी नहीं है यहां पे हाफ लिटर की बाटाल आ जाएगी और क्या है आपको तीनों ही एड़ेस्टिबल हेडरेस्ट मिलने लगे हैं और यह आप अच्छी बात है और एक प्लस पॉइंट यहां पर है सीड आपको एफी पीछे आपको एफी मिल जाता है जो कि बलीनों वगईरा में आपको नहीं मिलता तो यह चीजे पीछे आपको एक चार्जिंग सपोर्ट भी मिल जाता है मोबाइल रखने के लिए जगय भी है तो यह यह भी एच्छी चीज है और एक और अच्छी चीज है जैसे उपर देखेंगे तो यहां पर आपको मिल जाता है केविल लाइट बलीनों में फिर आपको आगे मिलता है यहां पर आपको मिल जाता है पीछे भी यह भी एच्छी बात है और क्या है और तो फारी चीजें ठीक ही है जैसे इसमें आपको पीछे कोई भी पार्फल ट्रे नहीं मिलता तो कोई दिक्कत नहीं पार्फल ट्रे आप लगवा फकते हैं और में जो है ना में जो फ्रंट का लूख है और अंदर आपको दो तीन चीजें अलग मिल जाती हैं आप वीडियो देखेंगे तो सारी चीजें एक बार समझ में आ जाएंगी में यही वजय है कि मैंने आई टूंटी ली और आई टूंटी लेने का और भी बहुत ज्यादा रीज नहीं है मेरे इंसाब से और हाई लोजन का यह जो थोड़ा सा थ्रो है ना इतना शांदार नहीं है मैं टूबी टू कहूं तो यहां पर मुझे लगवाना है और एक बात और रहे हैं अगर आप बलीनों लेते हैं तो फायद वहां पर हाई लोजन का प्रोजेक्टर मिल जात यहां पर लिखा यहां पर लर्निंग के लिए तो यह चीज थोड़ी फी गडबड हो भी आरू देखेंगे तो रो रहा है मैं वीडियो बना के उसको लेता हूं क्योंकि वह परिशान कर रहा है तो आज के वीडियो आपको कैफा लगा कमेंट करके जरूर बताना और इसी ट सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा थैंक यू